बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं हूं Ijaz Ansari और आप देख रहे हैं Ijaz Ansari Food Secrets। अल्लाह बरकत दे आपके खानों में, आपके रिज़्क में, आपके जायकों में। तो मेरे दोस्तों, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पेशल रबड़ी फालूदा की रेसिपी लेके आया हूं, लेकिन मैं आपको बहुत ही आसान और शॉर्टकट तरीका बताऊंगा। मिनटों में ये रेसिपी तैयार हो जाएगी, बिल्कुल भी मेहनत नहीं लगेगी और इतनी लजीज होगी कि इंशाल्लाह आज के बाद आप मार्केट से ये ख़रीदना बंद कर देंगे और घर पर ही बनाएंगे इसको। चलें जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खूबसूरत सी एक कढ़ाई लेंगे और उसके अंदर हमें चाहिए एक लीटर खुला दूध जो फुल ऑफ क्रीम होता है, और इसको आपने हाई फ्लेम के ऊपर रख देना है। यहाँ पे हम इसके ऊपर ढककर रख देंगे ताकि जल्दी इसको बॉयल आ जाए, हमारा टाइम ज़ाया ना हो, ठीक है। दूसरी तरफ हमें चाहिए ब्रेड, जो रेगुलर हमारी ब्रेड होती है, नमकीन वाली आपने नहीं लेनी, जो मीठे वाली हो या प्लेन हो वो वाली आपने यूज़ करनी है। साइड्स को इसलिए रिमूव किया जाता है कुछ रेसिपीज़ में क्योंकि इनका जो कलर होता है ना, ये हमें नहीं चाहिए होता, ठीक है। तो इसको निकाल के हम उसकी ब्रेड क्रम्स बना लेंगे बाद में, जो हम रेसिपीज़ में यूज़ करेंगे, और इन ब्रेड्स को हम इस तरह से छोटे छोटे क्यूब्स में काट लेंगे, ठीक है। चार से पाँच ब्रेड आपको चाहिए होंगी। उसके बाद इसको ब्लेंडर के जग में ऐड करके आपने अच्छे से ब्लेंड कर लेना है। इनको बिल्कुल ब्रेड क्रम्स जो होते हैं ना, चूरा, वो आपने बना लेना है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, तो यहाँ पे हमारा दूध जो है वो गर्म हो चुका है। अब फ्लेवरिंग के लिए इसमें हम ऐड करेंगे, इसमें काफ़ी चीज़ें जाएंगी, ध्यान से देखिएगा। तीन छोटी इलायची ऐड कर देंगे, हरी वाली, और इसको पकाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पे हमने चीनी ऐड करनी है थोड़ी सी, तकरीबन एक से दो टेबलस्पून चीनी ऐड कर देंगे बस, ठीक है। आगे चीनी कहाँ ऐड करनी है, कैसे करनी है, आपको बड़ा मज़ा आएगा इंशाल्लाह देख के। और इस रबड़ी का कलर कैसे आएगा ये भी आपको बहुत अच्छा लगेगा। तो ये ब्रेड जिनको हमने चूड़ा कर लिया था, देख लें बिल्कुल सेपरेट है, इसको हमने इसमें ऐड करना है, ठीक है। ये देखें, इससे क्या होगा, जो दूध है वो गाढ़ा हो जाएगा, बहुत ही दानेदार सा हो जाएगा, फ्लेवर भी इसका बहुत अच्छा आता है, ठीक है। हाई फ्लेम के ऊपर इसको हम पकाएंगे और ये जल्दी ही गाढ़ी होती जाएगी। अब इसके अंदर हम कुछ चीज़ें और ऐड करेंगे। तो यहाँ हमारे पास है ज़ाफ़रान, थोड़ी सी ज़ाफ़रान इसमें ऐड कर देंगे आ, फ्लेवर के लिए, खुशबू के लिए, बेसिकली ये यूज़ होती है खुशबू के लिए, और कलर भी इसका थोड़ा सा आता है, लेकिन कलर हमने किसी और चीज़ से लेके आना है। और यहीं पे हमने इसमें ऐड करना है ड्राई मिल्क। ड्राई मिल्क आप किसी भी ब्रांड का यूज़ कर लें, तकरीबन चार से पाँच टेबल स्पून ऑप्शनल है, अगर ना भी ऐड करें तो कोई इतना ज़रूरी नहीं है, लेकिन ऐड करने से फ्लेवर जो है वो बहुत इन्हेंस हो जाता है। इसकी जगह आप खोया भी इस्तेमाल कर सकते हैं, दो से तीन से चार टेबल स्पून, ठीक है। और इसकी हम पकाई करते जाएंगे। अब बारी आती है इसकी मेन फ्लेवरिंग की और इसके कलर की। उसके लिए बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम खूबसूरत सा एक पैन लेंगे और इसके अंदर हम तकरीबन हाफ़ कप के करीब चीनी ऐड कर देंगे, ठीक है। और इसको हम इस पर फैला देंगे, फ्लेम को मीडियम कर देंगे और इसमें कोई पानी, कोई भी चीज़ आपने ऐड नहीं करनी और इसको हम ऐसे ही रखेंगे। देखिएगा फ्लेम जैसे ही बढ़ेगा ये पिघलना शुरू हो जाएगी। थोड़ा सा हम इसको हिला लेते हैं और यहाँ पे अक्सर लोग इसमें पानी ऐड कर देते हैं, वैसा आपने बिल्कुल नहीं करना, वरना ये ख़राब हो जाएगी, ठीक है। तो ये देखें चीनी पिघलना शुरू हो गई है।
याद रखिएगा जब चीनी पिघल जाए इस हालत में 80-70 परसेंट तो आपने फ्लेम को लो कर देना होता है, वरना ये एकदम से जल जाती है, ब्लैक हो जाती है, जिससे कलर तो ख़राब होगा ही होगा, साथ ही साथ इसका जो टेस्ट है वो भी टोटल स्पॉइल हो जाता है, ठीक है, ख़राब हो जाता है, जला हो जाता है। तो ये देखिए जब ये गोल्डन सा, सुनहरी सा, खूबसूरत सा कलर आ जाएगा ना, तब आपने इसको फ्लेम से उठा लेना। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अब जब आप इसको दूध के अंदर ऐड करेंगी तो ये एकदम से इकट्ठा हो जाएगा, क्योंकि इसका जो टेम्परेचर है वो बहुत ज़्यादा था, दूध का कम था। लेकिन आपने टेंशन नहीं लेनी, जैसे आप मिक्सिंग करती जाएंगी ये फ़ौरन इसके अंदर हल होता जाएगा। ये जो कैरमलाइज्ड शुगर है, इसका फ्लेवर भी चेंज होता है, इसका कलर भी चेंज होता है चीनी की निस्बत। और देखिए जैसे जैसे हम मिक्सिंग कर रहे हैं कितना शानदार जो कलर है वो आ रहा है, ठीक है। और यही चीज़ हमें चाहिए थी यहाँ पे। अब यहाँ पे जो हम बाज़ार से खाते हैं ना रबड़ी या फलूदा, उसके अंदर एक खुशबू होती है बहुत ही स्पेशल टाइप की, जो घर पे बनाने से नहीं आती, वो होती है रूह क्योड़ा, यानी कि क्योड़ा एसेंस। तो सिर्फ तीन चार ड्रॉप्स आपने इसके ऐड करने, इससे ज़्यादा ऐड नहीं करना। बहुत तेज़ फ्लेवर होता है इसका और थोड़ा सा कड़वा भी होता है, तो इसलिए हमने सिर्फ इतना सा ऐड करना है। पकाना है इसको, और जब ये वाली कंसिस्टेंसी आ जाए तब आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है। बहुत जल्द तैयार हो जाता है, 10 से 15 मिनट लगते हैं, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगता। जब ये कंडीशन आ जाए तब आपने फ्लेम को ऑफ़ कर देना है और इसको फ्रीज़र या फ्रिज के अंदर रख के बिल्कुल ठंडा कर लेना है। उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, हमारे पास है फलूदा सेवियाँ और उसके ऊपर हमने ये रबड़ी ऐड करनी है। रबड़ी के बाद फिर इसके ऊपर थोड़ी सी सेवियाँ जो कॉर्न स्टार्च की बनती हैं, ये अगर आपको रेसिपी चाहिए ज़रूर बताएं, मैं आपको बताऊंगा ये कैसे बनती हैं। एक दो कह लें स्टेप्स में बन जाती है। कुछ ड्राई फ्रूट्स, उसके बाद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो माशाअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, देखें जी मेरे अल्लाह की शान, उसकी रहमतें, नेमतें और बरकतें जो दूसरे टाइम आते हैं। शानदार Rabdi Recipe तैयार है, फलूदा रेसिपी तैयार है। दुआ में याद रखिएगा। तक अल्लाह हाफिज़।